नमस्ते बच्चों, मैं अक्षिता बैटिता विविगाने कभी स्कूल से आपका स्वावत करती हैं आज अब बक्षा दोथी हिंदी पड़ेंगे आज अब पाठ शे पड़ेंगे जिसका नाम है गुत्ती का बल तो हम पढ़ना च्टार्ट करते हैं नदी के किनारे बरवत का मुखत बड़ा पेड था उसकी डाल पर एक घोसला था जिसमें कोई का एक जोडा रहता था उसी पेड के तने में एक खोगी जगती जिसके अंदर एक साप रहता था मादा कोई ने घोसले में चार अंडे दिये कुछ दिनों के बाद अंडे में से बच्चे निकल आये कोई का जोडा बहुत खुश हुआ और बच्चों के लिए खाना ढूडने के लिए चला गया साप इसी मौके की तलाश में था वह पेड के उपर चड़ा और कोई के बच्चों को खा गया जब कोई का जोडा लोड़ कर आया तो घुसला सालीद दिखा दो लोगो बहुत दुखी हुए रोदे रोदे मादा कोई ने सांप को पिल में धीरे से घुशते देखा उसे समझ आ गया कि यह काम साफ गाई है कुछ समय बार मादा कोई ने दुबारा अंडे दिये और सांप उन्हें फिर से खा गया मादा कोई ने दुखी खोकर नर कोई से कहा हमें यह घुसला छोड़ देना चाहिए नर कोई ने कहा पर हम अपने बनाएं घर को केसे छोड़ कर जाएं हमें इस दुख सांप को माणने का उपए सोच नहोगा कोई ने अपने मित्र सियार से सला की सियार ने एक उपए बताया उस बेड़ के पास एक राणी नहने आई हुई है तुम राणी का हार उठाकर उपोड उसके बिल में डाल दो कोई ने वेसा नी किया और साप के बिल तक पहुच गये जैसे ली उन्होंने बिल में से हार निकालने की खोशिश की तो साप ने उन पर हमला किया रानी के सिपाई ने धाले से साप करवार किया साप मारा गया कोय ने बुद्धी के बल पर साफ जैसे ख़तर नाश कर दिया तो वचो इसे हमें के शिक्ष़ मिलती है वद्धी के बल पर कठीं से कठीं काये फ़रता सीच दिया जा सकता है ओके बचो प्लीस दू लाइक, कमेंट and subscribe our YouTube channel. Thank you.